हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज हम हरी मिर्च और प्याज की ऐसी यूनिक रेसिपी लेकर आए हैं जो आपने आज से पहले कहीं नहीं देखी। बनाने में बहुत आसान है लेकिन स्वाद में लाजवाब है। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने 12 से 15 मोटी मिर्च ली है और इसे हमने धो लिया है। दोस्तों ये मिर्च ज़्यादा तीखी नहीं होती, लेकिन इसकी जो रेसिपीज़ होती हैं बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनती है। तो चलिए इसे हमें काट लेना है। तो अगर मिर्च ज़्यादा बड़ी है तो इसके तीन टुकड़े कीजिए, वरना आप इसके दो टुकड़े भी कर सकते हैं। साथ ही मैंने मीडियम साइज़ की प्याज ली है, जिसके चार टुकड़े करके हमें इसके सारे बल्ब्स अलग कर लेने हैं इस तरीके से। अब यहाँ पर हमने लाल और पीली शिमला मिर्च भी ली है। वैसे ये ऑप्शनल है, आप इसकी जगह सिर्फ हरी शिमला मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब पैन में हमें लेना है एक चम्मच butter. Butter को अच्छे से मेल्ट कर लेना है और अब हम इसमें ऐड करेंगे प्याज और सारी मिर्च और इसे हमें butter के साथ भूनना है। वैसे दोस्तों आप यहाँ पर तेल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं, लेकिन butter से इसमें बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और साथ ही साथ हमें इसमें डालना है थोड़ा सा नमक। नमक डालने से मिर्च जो है वो फीकी नहीं लगेगी, इसमें अच्छा नमकीन टेस्ट आएगा, जिससे ये रेसिपी और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। अब दोस्तों यहाँ पर हमें मिर्च को अच्छे से फ्राई करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें ब्लैक स्पॉट्स आने लगे हैं, क्योंकि मिर्च जितने अच्छे से फ्राई होगी उतनी ही ज़्यादा टेस्टी इसकी रेसिपी बनेगी। तो यहाँ पर हमने इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है। अब हमें लेना है कढ़ाई, इसमें दो बड़े चम्मच तेल डालना है। तेल जैसे ही गर्म होगा डालेंगे आधा चम्मच ज़ीरा और साथ ही डालेंगे एक बड़ी प्याज। प्याज हमने बिल्कुल बारीक काटी है और इसे हमें ब्राउन होने तक भूनना है। दोस्तों आज की रेसिपी इतनी यूनिक है जो आपने आज से पहले कभी नहीं देखी, बहुत टेस्टी है। तो प्याज ब्राउन हो चुकी है, इसमें हमने दो टमाटर डाले हैं, एक चम्मच डालेंगे लहसुन अदरक का paste, one and the half teaspoon डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, वन एंड the half teaspoon डालेंगे धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी पाउडर और वन टीस्पून डालेंगे गरम मसाला। इन सभी चीज़ों को हमें अच्छे से भून लेना है। जैसे ही आप इसे भूनेंगे दोस्तों तो टमाटर हल्के मैशे होने लगेंगे, लेकिन हमें इसमें पानी डालकर अच्छे से पकाना है, क्योंकि टमाटर, प्याज और सारे मसाले अच्छे से गलने चाहिए, अच्छे से भूनने चाहिए। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा पानी डाल दिया है और अब हम इसे ढककर पकाएंगे धीमी आंच पर लगभग सात से आठ मिनट के लिए। ये देखिए दोस्तों अब समय हो चुका है और ये देखिए मसाला बहुत अच्छे से भुन चुका है, सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी है। और फिर हमें इसमें डालना है लगभग 50 ग्राम paneer. Paneer को हमने ग्रेट करके डाला है और paneer डालने से दोस्तों ये रेसिपी और भी ज़्यादा जायकेदार बनेगी। तो paneer डालकर हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसे मसाले के साथ भून लेना है।
तो ये देखिए अच्छे से भून चुका है। अब इसमें हमें ऐड करना है फ्राई की हुई मिर्च और प्याज। यहाँ पर ये सारी चीज़ें डालने के बाद हमें इसे मिक्स करना है और इसमें नमक डालना है। लेकिन नमक आप अच्छे से मिक्स करने के बाद ही डालिए, क्योंकि मिर्च में हमने पहले ही नमक डाला था, तो टेस्ट करके डालिए। अब नमक डालने के बाद डालेंगे थोड़ा सा पानी। पानी डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे, क्योंकि अब हमें मिर्च को इस मसालों के साथ पकाना है, तभी सारा मिर्च का फ्लेवर इस मसाले में आएगा। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी डालकर इसे अच्छे से मिला दिया है और अब हम इसे ढककर पकाएंगे। तो यहाँ पर चलिए इसे हमें लगभग पाँच से छः मिनट ही पकाना है, क्योंकि सारी चीज़ें पहले ही पकी हुई थी। तो ये देखिए दोस्तों, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, ऑयल भी सेपरेट हो चुका है। और दोस्तों ये जो मिर्च की रेसिपी है ना, आप घर पर एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत टेस्टी लगती है। लास्ट में दोस्त, दोस्तों डालेंगे इसमें थोड़ा सा नींबू का रस और हरा धनिया, क्योंकि नींबू के रस की वजह से मिर्च में और भी ज़्यादा अच्छा फ्लेवर आता है। और इसे मिक्स करके दोस्तों दो से तीन मिनट हमें और पकाना है और फिर गैस की फ्लेम बंद के बंद करके हमें इसे एक सर्विंग बोल में निकालना है। तो ये हमारे डिलीशियस मिर्च की सब्ज़ी बनकर तैयार है। इसे आप पराठों के साथ परोसेंगे ना तो ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। ऊपर से जूलियन कट किया हुआ अदरक डालेंगे और ग्रेट किया हुआ पनीर। तो दोस्तों ये रेसिपी आप ज़रूर ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही ज़्यादा सिंपल लेकिन बहुत ही लाजवाब है। अब इसे हमें टेस्ट करके देखना है। तो माइंड ब्लोइंग रेसिपी है दोस्तों, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।